तो हेलो दोस्तों आज की स्टूडियो में हम बात करेंगे Samsung Galaxy S21 FE 5G के बारे में जो की एक शांदार फोन है RGB RAM PLUS 128 GB ROM वाला जो फोन है आपको 34,999 मिलेगा फिलिप कार्ट पे और यह जो है पहले महंगा था अभी जो है सस्ता हो गया बहुत पहले लॉंच हो गया था बट यहां अभी के टाइम पे भी यह जो है अच्छे अच्छे फोनों को जो है competition दे सकता है और इसके जो specs है वो काफी प्रीमियम है काफी बढ़ियां आपको experience देंगे सबसे पहले मैं बता दू यहां पर जो design है बहुत ही बढ़ियां लगता है फोन का मलब प्रीमियम तो लगता ही है साथ में पीछे polycarbonate लगा हुआ है फिर भी यहां पर आपको fingerprint के निशान नहीं आते हैं scratch नहीं आते तो यह जो है बहुत ही अच्छी बात है बिना back cover के भी जो है आप फोन यूज कर सकते हैं Slim है फोन मालब पतला आपको लगेगा तो काफी जो है compact भी वन जाता है फोन अभी और चीजों के बारे में बात करते है बात करें डिस्पेलिया आपको पता है यहां पर बहुत ही बढ़िया डिस्पेली प्रोइड करता है यहां पर और भी अच्छी आपको डिस्पले मिलती है, यहां पर 6.4 इंच की Full HD Plus Dynamic MO2X डिस्पले आपको दी जाती है, रिफ्रेश रेट जो है 120 हर्च का रिफ्रेश रेट दिया जाता है, यह जो है बहुत ही बढ़िया डिस्पले आपको प्रवाइट करते है, यहां पर बैज इस रेलेटेड वीडियो देखी तो सबने इसके बारे में अच्छा ही बता है, यहां पर डिस्पले को लेके तो बढ़िया आइफोन बहुत ही जादा, बात की जाएं यहां पर कैमरा की, तो यहां पर 12 MP का मेन कैमरा दिया जाता है, 12 MP का अल्ट्रा वाइड, 8 MP का टेली फो अपको बढ़िया है, ठीक यौचिंज ए सकांधिया है, 32 MP का फ्रंट कैमरा है, वहाँ आप को सेल्फी निकाल के देता है, तो यह चीजे जो है, बब बहुत ही कैमरा से लेवल है, अग्डर लेवल है, बहुत ही वाँच्छ लेवल है, बहुत राप्र से फ्रंट यहां आपको कि व्लॉग के लिए यह फोन बहुत ही बढ़ी है तो व्लॉगिंग के लिए भी बढ़ी है यह फोन और फोटो वगेरा तो काफी अच्छी आती है यह तो बोलना पड़ेगा बात करें बैटरी की तो यहां पर 4500 mh की बैटरी दी जाती है नॉर्मल युसेज में आपका पूरा दिन अराम से निकल जाएगा 25W की Fast Charging दी जाती है यहाँ पे 15W की Wireless Charging दी जाती है Wireless Charging दी जाती है मतलब फोन लगता है कि महंगा है महंगे फोनों में होता है यह Wireless Charging तो यह भी Wireless Charging आपको प्रवाइड करता है जो कि अच्छी बात है भले ही 15W की है Type-C Connectivity के साथ आता है तो Type-C cable आपको काफी बढ़ियां आपको performance देता है Gaming आपकी हो जाएगी और daily tasks जो होते हैं वो तो smoothly वर्क करेंगे उसमें कोई भी दिक्कत नहीं है मक्कन से मक्कन की तरह विल्कुल चलेंगे कोई भी दिक्कत नहीं है यहाँ पर performance मैं कहूंगा कि आपको अच्छी मिलती है जो मैं बता दो Samsung की जो network strength होती है वो भी जो है काफी बढ़ियां होती है तो वहाँ पर भी आपको कोई भी issue नहीं आएगा 4G, 3G, 2G भी चलता है यहाँ पर 5G के अलावा dual sim slot आपका लगता है दो sim आप लगा सकते हैं यहाँ पर आपको नहीं दिया जाता ओप्शन वाट कोई दिकतनी storage जो है है आपकी बढ़ियां इस्टीरियो speaker दिया जाते है dual mic आपको दिया जाता है IP68 की rating दिया जाती है NOX security आपको मिल जाती है 177 gram का जो phone है काफी light है तो overall जो phone है काफी बढ़िया phone है मैं आपको recommend कर सकता हूँ कि आप खरीज सकते है professional लगता है Samsung का phone जो होता है professional लगता है तो वह चीज है तो आप समझ लिए अपने हिसाब से आपको लेना है कि नहीं तो मलदब ठीक है लेना चाहें ले सकते है flip card